वेल्कम टू पाइथन गुरू स्टेडेंट गाइज आज हम देखेंगे क्लास लेन कंप्यूटर साइंस विद पाइथन एन इन्फॉर्मिटर प्रेक्टिस विद पाइथन गाइज आज हम देखेंगे नेश्टेट लूप इसके पिछली वीडियो में हमने पूर लूप वाइ लूप के बारे में पूरी डिटेल से पढ़ाया है गाईज अगर आप यह इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए और बैल आइकन को दबाए दीजिए गाई तो अज हम अब शुरू करते हैं यह पाइथन इजी सीरीज का फोट इसमें जैसे देख रहे हैं आप यह आउटर लूप है यह इनर लूप है मतलब एक लूप जो बनाया है उसी के अंदर दूसरा लूप यह लूप यूज होता है रिपिटीशन के लिए गाईज यह इसके लिए यूज होता है जैसे हमको प्रिंट करना है इस्टार फोर करना है वह नंबर और हर बनायन अमबर रैकर नाहीं तो खाइज इसके लिए हम ये नेश्टाशम करते हैं इसको पिंट एक्शेट लूप यह इसकी डेफिनिशन गाइज हम इसको अगर एक एक्जामपल दे के बता है गाइज अगर हमको प्रिंट करना है हेलो और हाई और एनिधिंग मतलब जैसे आपका नाम भी अगर हंट्रेट टाइम्स प्रिंट करना है तो हम इसके लिए यूज करेंगे फोर आई इन रेंज इसके बाद वाले एक्जामपल हम अगली वीडियो में कवर करेंगे तो गाइज देखते हैं फोर आई इन अब इसको फोर लूप और वाई लूप के पिछले वीडियो देखिए इसका लिंक में पर आई बटन में देदूंगा तो गाइज हम अब देखते हैं फोर आई इन रेंज वान कॉमा वान अंड्रेड वान प्रिंट हेलो तो गाइज देखिए यह हेलो हंड्रेड टाइम्स प्रिंट हो चुका है तो गाइज यह एक लाइन में प्रिंट हुआ है मतलब है यह सिंप्ली हम फॉर लूप यूज कर रहे हैं इससे क्योंकि इसमें कोई नेश्टेट लूप नहीं लगाई हुई है तो गाइज अगर हमको यह हेलो बार बार मैं आपको एक और एक्जाम्पल देखे बता देता हूँ तो गाइज जैसे हमको प्रिंट करना है हेलो पांच लाइन में पांच बार तो इसके लिए हम नेश्टेट लूप यूज करेंगे इसको हम अगली वीडियो में कवर करेंगे इस वीडियो में आपको नेश्टेट लूप के बारे में बताना थेयूरी समझाना है इस वीडियो में आपको इसकी थेयूरी पूरी मिलेगी जिसको आप एक्जाम्पल लिख आएंगे तो आपको बिल्कुल पूरे नमबर मिलेंगे तो गाइज इसको हम इसके लिए भी य उनों तो 15 15 नंबर के कोशन पूछे जाते हैं तो आप इस वीडियो को देखिए आपको समझ में आएगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए गा हम ऐसे इंपोर्टेंट कोशन लाते रहेंगे तो गाइस हम इसको आपको समझा देते हैं जिसे हमको प्रिंट करना है हर बार इस परिंट करना है जिसको हम जैसे पीरामिट टाइप बनाना है तो इसको यह भी चाहते हिए प्रींट होए और आगे हर बार इंक्रिमेंट करें तो गाइज इसके लिए अमने एस्टेट लूप यूज और जैसे हमको प्रिंट करना है अब टू एं तक मतलब हम डरेड तक अगर मान लेते है तो यह हमको चलाना है 01 जिसको फिर स्टार्ट करना है जीडो से और चलाना है घंडरेड तक लो गाइज यह से चलेगा 0 तो फिर 010 120 120 30 1240 125 लोगाइज यहर बार एक इंक्रीमेंट करेगा नंबर पूराने नंबर रिपीट करेगा तो अगर हमको इसको रिबस चलाना है जैसे हमने इसको इंक्रीज करा थे इसमें डिक्रीमेंट करना है तो इसके लिए भी हमने एस्टेट लूप यूज करते हैं इस इसमें पहले स्टार्टिंग में कम होई इस्टार्टिंग में जादा रहेगी फिर दीरे दीरे कम होती जाएगी इसमें इसमें चलाया था इसमें इंक्रीमेंट हुआ है इसमें डिक्रीमेंट हुआ है तो आप देख सकते हैं गाइस अगर तो यह आपको यह वीडियो अच् तो गाइज प्लीज इस चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए हम 3-4 दिन में इसके पूरे पायतन E2Z नोड भी अपलोड करेंगे जिसको आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं पीडियेफ फॉर्म में तो गाइज प्लीज इस चैनल को सस्क्राइब करके रखिए झाल